Bigg Boss 17 चलिए बात करते हैं बिग बॉस के भर भर के टिप्पणी करने वाले शो में। पहली बात तो जो कल का एपिसोड था आ, कुछ बोरिंग सा था। आप सबको भी ऐसा ही फील हुआ होगा कि एपिसोड जो है वो बोरिंग है। क्योंकि घर में जो बिग बॉस हैं वो कंटेस्टेंट से ज़्यादा खेल रहे हैं। और खेल भी कैसे रहे हैं? जो उनके शो के लिए काम कर रहे हैं, जो उनके शो को इंटरेस्टिंग बना रहे हैं, बिग बॉस ले दे के उसके पीछे पड़ जा रहे हैं। हर बात पे एक बंदे को डिकोड करना, उसकी एक एक लाइन को डिकोड करना, वो अब ऐसा लग रहा है जैसे कि बिग बॉस ने उस बंदे को ही बिल्कुल शांत कर दिया है। मतलब वो बंदा घर के अंदर आया था तो क्या एनर्जी थी, क्या उसका तजुर्बा था, वो कैसी बातें करता था। आज वो बंदा कहीं लॉस्ट सा नज़र आ रहा है। मैं बात कर रही हूँ विकी जैन की। जी हाँ पहले भी मैंने ये बात की है कि बिग बॉस अगर तुम्हें अपने शो को इंटरेस्टिंग बनाना है तो कम से कम जो कंटेस्टेंट हैं उनको खेलने देना पड़ेगा। आप ऐसा नहीं कर सकते कि आप किसी को कन्फेशन रूम में बुला के उसको सलाह दे रहे हो, उसको राय दे रहे हो, उसको बता रहे हो कि ऐसा करो, वैसा करो। भाई उसको भी उसके दिमाग से खेलने दो। और जो एक बंदा बाहर बैठा हुआ है उसको आप हर बात पे डिकोड किए जा रहे हो। अभी तो मुझे तो लग रहा है कि कुछ दिन बाद ना बिग बॉस ऐसा करने लगा कि विकी तुमने सांस ली, विकी आज तो विकी ने पानी पिया, आज तो विकी ने खाना खाया, विकी ने गिलास का यूज़ कर लिया, विकी ने प्लेट का यूज़ कर लिया। बिग बॉस ऐसा बोलने वाले हैं। आप ये देखोगे आज के एपिसोड में कि विकी कहीं लॉस्ट सा था। विकी अपनी बातों को नहीं अच्छे से एक्सप्रेस कर पा रहा था। वो कह रहा है यार मेरे सीने में कुछ था, मेरे दिल में कुछ था, मुझे दर्द हो रहा था, मुझे तकलीफ हो रही थी इस बात से। तो मैंने आज अनुराग का नाम ले दिया वापस से कि भाई अनुराग को मैं नॉमिनेट कर सकता हूँ अगर मेरे को एक चांस मिले कि मैं नील को सेव कर पाऊँ तो, क्योंकि मैंने उस टाइम जो किया वो उस, उस टाइम मुझे ऐसा इंस्टिंक्ट आया कि हाँ चलो नील को कर देते हैं। लेकिन अभी मुझे ऐसा रियलाइज़ हो रहा है कि मेरे से गलती हो गई उस टाइम पे और मुझे अनुराग को ही नॉमिनेटेड रहना रहने देना चाहिए था, क्योंकि नील की तो कोई गलती नहीं थी, अनुराग की गलती है और शायद उसी का पनिशमेंट उसको मिलना चाहिए, तो इसलिए मैंने ऐसा किया। हालांकि नील को बचाने के चक्कर में विकी को ये बोलने की ज़रूरत नहीं थी क्योंकि बिग बॉस ने पूछा नहीं था, लेकिन फिर भी विकी को लगता है कि वो गेम अच्छे से समझता है तो उसने बोल दिया और इसमें कोई बुराई नहीं है।
चलिए बात करते हैं। आज के एपिसोड की जब शुरुआत होती है तो मुनावर फारूकी, जो कि बहुत अच्छा गेम खेल रहे हैं। हालाँकि खेलते हुए वो नज़र नहीं आ रहे हैं, समझते हैं वो गेम को बराबर, लेकिन वो खेलते नहीं हैं। तो उन्होंने मनारा से पैचअप कर लिया है अपना और ऑब्वियसली दोस्ती है इनकी, क्योंकि मुनावर आज एक बात कहते हुए नज़र आ रहे थे। हम कहीं ना कहीं ये समझ रहे थे कि मनारा को बिग बॉस ने थोपा है मुनावर के ऊपर, लेकिन आज ये समझ में आया है कि मुनावर को थोपा नहीं गया मनारा को, बल्कि मनारा को मुनावर खुद चाहते थे कि वो उसके साथ दोस्ती करे, वो उसके साथ बॉन्डिंग रखें और इसीलिए मुनावर ने उससे बात करी और कहा कि मैं, मैंने कन्फेशन रूम में देखा तुम्हें, मुझे लगा ये क्या है, ये अजीब सी ही है, कुछ तो अलग है, ये डिफरेंट है, तो मैं इसीलिए चाहता था कि मैं तुमसे फ्रेंडशिप करूँ और वो फ्रेंडशिप मैंने की। तो अब हम ये नहीं कह सकते कि मुनावर के ऊपर मनारा को थोपा गया है, बिल्कुल भी नहीं थोपा गया है। तो munawar ये कहते हुए ऐसे नज़र आ रहे थे, कैमरा से बात कर रहे थे, ऑडियंस को बताने की कोशिश कर रहे थे कि भाई घर में जिस तरीके से सना को टारगेट किया जा रहा है, ठीक है ना, घर में इतना ढेर सारा खाना रहता है, ऐसा नहीं है कि बिग बॉस हमें भूखे मारने वाला है, बहुत ढेर सारा खाना रहता है, तो बिग बॉस चाहे तो जो वो खाना दिया है उस खाने में भी हमारा अच्छा खासा गुजारा हो सकता है। अच्छा जी, बिग बॉस चाहते अगर तो जिस तरीके से आप Vicky भैया को हर जगह डिकोड करने के लिए चले आते हो, वैसे ही आप जब मनारा बात कर रही होती है, जब आ, आ, मुनावर बात कर रहा होता है, जब समर्थ बात कर रहा होता है, जब ईशा बात कर रही होती है, हालाँकि ईशा को भी आपने बहुत टारगेट किया है, लेकिन स्पेशली ये दोनों, जब ये दोनों बात कर रहे होते हैं तो इनको डिकोड करने क्यों नहीं आते हो आप? नहीं आते हो ना। तो अभी हमको ये समझ में आ रहा है कि कहीं ना कहीं इन दोनों को ही फेवर तो किया जा रहा है, भर भर के फेवर किया जा रहा है। आप फिर मुनावर को बुलाते हो कन्फेशन रूम में, स्टोर रूम में, स्टोर रूम में बुलाते हो और कहते हो कि देखिए मुनावर, इतना ढेर सारा खाना भी बचा हुआ है, जबकि ये वीक ख़त्म हो चुका है, उसके बाद इतना खाना बचा हुआ है। तो मतलब बिग बॉस मेनली ये कहना चाह रहे थे कि मैं खाना भरपूर देता हूँ। तो इसका मतलब यानी कि सना राइट थी, सना ने जो किया वो बिल्कुल सही था। मैं ये नहीं समझ पा रही हूँ कि अगर बिग बॉस आधा खाना भी दे दे फिर तो हर कोई जा जा के कह दे ना कि बिग बॉस मैं, मेरे को ये पावर दे दो, मेरे को ये अथॉरिटी दे दो और मैं आधा खाना लेने के लिए तैयार हूँ। फिर अगर घर में कोई बवाल ही ना मचाए तो काहे का बिग बॉस फिर। तो मेरे को ये बात कहीं ना कहीं अजीब सी लगी और समझ में नहीं आई। लेकिन भैया फिर वही बात है कि शो आपका है तो आप अपने हिसाब से चीज़ों को कर सकते हो।
उसके बाद से बात करते हैं आज अनुराग की। अनुराग के बारे में बात करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि अनुराग वापस से नॉमिनेट हो चुका है। अनुराग और खानजादी के बीच में आज एक बहस हो गई, तीखी बहस हो गई, जहाँ पे अनुराग सिर्फ यही समझाने की कोशिश कर रहा था कि खानजादी देख, हर मैटर तेरा मैटर नहीं होता है, हर मैटर में तू घुस नहीं सकती है, कि वहाँ पे बात किसी और की हो रही थी, वहाँ पे बात सना की हो रही थी, लेकिन तूने अपना मैटर वहाँ पे लाया और तो तेरे ऊपर सब चढ़ गया। तो बस वो यही समझाने की ट्राई कर रहा था, लेकिन खानजादी उसको समझ नहीं पा रही थी। खानजादी को लग रहा था कि मैं मैं तो मेरी बात करूँगी, मैं देखो खानजादी तुम तुम्हारी बात करो, हम अग्री करते हैं, हर किसी को राइट है उसकी बात रखने का, अगर वो हर्ट हुआ है तो वो उसकी बात को बार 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 कहेगा, लेकिन एक टाइम होता है जब बात किसी और की हो रही है तो एटलीस्ट सुन लो, फिर बाद में तुमको जो बात करनी है वो बात करो, नहीं तो फिर बात तुम्हारे ऊपर ही घूम फिर के आ जाएगी। तो मुझे वहाँ अनुराग कहीं ना कहीं ठीक लगा कि हाँ उसने ये जो बात समझानी चाहिए वो खानजादी को समझाई। हालांकि वॉल्यूम तेज़ था वहाँ पे, अंकिता लोखंडे नज़र आई खानजादी का साइड लेते हुए, वो भी अपनी जगह पे सही थी क्योंकि ऑब्वियसली बात है ना कि फ्रेंडशिप है दोनों की, और अंकिता खड़ी रही है जब से खानजादी का लो फेस जो जा रहा था उसमें, तो मुझे वो सही लगती है। अच्छा, मनारा चोपड़ा की बात करें तो मनारा चोपड़ा ने अभी कल ही के एपिसोड में कहा था कि मुझे अनुराग के साथ कोई बात नहीं करनी है बिग बॉस, मैं तो अनुराग से बिल्कुल ही मैंने सब कुछ डन कर लिया है, अब मैं उससे कोई बात नहीं करने वाली हूँ। और आज फिर वो अनुराग के पास गई और उन्होंने ये समझाना चाहा कि देखा अनुराग तुम्हारे साथ क्या हुआ, विकी भैया ने कैसे तुमको वापस से नॉमिनेट कर दिया, ये लोग ऐसे ही हैं अनुराग, ये ऐसे ही हैं दोनों पति पत्नी, इनका जब मन करता है, जब तुम्हारा लो फेज़ होगा उस टाइम पे ये तुम्हारे पास आएंगे, फिर तुम्हें ही प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे, तुम्हारे रिश्तों को ही ख़राब कर देंगे, तुम्हें अपने लोग समझने पड़ेंगे। मनारा कौन से लोग की बात कर रही हो, कौन से लोग की? सबसे ज़्यादा डेंजरस तो मुझे तुम नज़र आ रही हो, जो munawar के साथ रहती है munawar की बिचिंग करती है, अनुराग के साथ रहती है अनुराग की बिचिंग करती है, खानजादी ईशा सबके साथ रहती है और उन सबकी बिचिंग करती है। तो सबसे ज़्यादा डेंजरस तो तुम हो, एटलीस्ट वो लोग बिच तो नहीं करते हैं ना। अगर Vicky को फील हुआ कि उसने गलती करी नील को नॉमिनेट करके, उसने वापस से अनुराग को नॉमिनेट कर दिया, उसने फेस पे किया और उसने कहा भी कि अनुराग मैं तुमसे बात करता हूँ, हालांकि समझाता हुआ नज़र आया Vicky, लेकिन अनुराग गाज मानने को तैयार नहीं था। तो वहाँ मैं अनुराग का स्टैंड भी सही समझती हूँ, इसलिए सही समझती हूँ क्योंकि अनुराग को बुरा फील हो रहा था।
अनुराग को बुरा फील हो रहा था कि भाई ऐसा कैसे कर सकते हो Vicky भाई आप मेरे साथ? तो वहाँ अनुराग का नाराज़ होना बनता था। लेकिन अनुराग को भी समझना पड़ेगा कि भाई अंकिता Vicky एक टाइम को तो जेनविन हो भी सकते हैं, लेकिन मनारा तो बिल्कुल भी नहीं हो सकती है। तो इस तरीके से मनारा अपना कार्ड खेलती हुई नज़र आई। हालाँकि मनारा एक्सपोज होंगी, लेकिन अभी टाइम है। और I think जब मनारा एक्सपोज होंगी तो बहुत बुरी तरीके से होंगी। और बिग बॉस भी अगर नहीं कर रहा है मनारा को एक्सपोज तो ठीक ही कर रहा है कहीं ना कहीं, क्योंकि अगर मनारा भी एक्सपोज हो जाएगी तो फिर मनारा भी शांत हो जाएगी ना। अभी तो मनारा को लग रहा है कि वो जो बोलती है, जैसा बोलती है, ऑडियंस को बहुत अच्छी लग रही है और बिग बॉस को बहुत अच्छी लग रही है। लेकिन ये सिर्फ समय की बात है। अभी समय का पहिया Vicky की तरफ घूमा हुआ है तो Vicky डाउन जा रहा है, munawar आपकी तरफ भी घूमेगा वो पहिया। तो ये सब चीज़ें रही मेरे हिसाब से। अभिषेक को आज फिर से रोना आ गया ईशा की वजह से कि ईशा ने उससे ऐसे कैसे बात कर ली। तो अभिषेक कहीं ना कहीं मूव ऑन नहीं कर पा रहा है। वो बहुत ट्राई करता है मूव ऑन करने की, वो खानजादी के पास भी जाता है, लेकिन फिर भी वो कहीं ना कहीं स्टक हो चुका है ईशा को लेकर के। और ये सारी चीज़ें देखने को मिली। तो चलिए आप बताइएगा आपको आज के एपिसोड के बारे में क्या कुछ है कहना, अपनी राय कमेंट में दीजिएगा। टास्क होने वाला है घर के अंदर और आज रात वो आएगा टास्क, तो हम देखेंगे टास्क के बारे में, फिर बात करेंगे। बाकी अपनी राय आप लिखिए कमेंट सेक्शन में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए।